हेलो चिल्डेन वज्चो पिछली वीडियो में आपको क्लास 3 में हिंदी में चैप्टर 7 से टिप टिपवा का पुस्तक पटन कराया गया होगा और उससे संबंदित संब्दार्थ बताएं गया होगे आज मैं आपको उस पार्ट से संबंदित प्रेक्शन उत्तर बताने जा रही हूँ जिसे कि आप लोग ध्यान पूर्वक सुनेंगे पहला कोश्यन इस कहानी में लगता है सभी परिशान थे बताओ कौन किस से परिशान था आपने इस कहानी का अध्यान क्या होगा जिसमें आपको पता चला होगा कि सभी लोग कुछी न किसी कारण बस परिशान थे तो आप कुछ बैक्ती का नाम बताना है वो किस चीज़ से परिशान था वो भी बताना है तो इसका answer होगा बुड़िया इस कहानी में बुड़िया है जो कि किस से परिशान थी चोपडी में टपकते पानी से बाग की से परिशांता टिपटिपवा सबसे वर्सा से दोबी की से कहानी में कुछ वाक्य दिये गया है जिसको कि आपको अपने अपने सब्धों में लिखना और घह है जरा पोती भाच कर बताईए वह कहां थो इसका अंसर होगा पहला है टिपटिपवा कौसी बला है तुसका अंसर है यह क्या बला है टिपटिपवा और ख है पतनी की बाद धोबी को जच गई तो इसका अंसर है धोबी को पतनी की बाद समझ में आ गई गह है बाग बिना चूचपड किये भीगी बिल्ली बना धोबी के पीछे पीछे चल दिया इसका एंसर है गह में बाग चुपचा भीगी बिल्ली बनकर धोबी के पीछे चल दिया गह है जरापोती बाच कर बताईए वक कहा है तो बच्चों आपको इस सारे प्रश्मित्तर को कौपी में साफ साफ सुन्दर सुन्दर अक्षरों में लिख लेना है और इससे याद करना है धन्यवाद